दोस्तों नमस्कार। लोकसभा चुनाव हो चुके हैं। लोकसभा चुनाव होने के बाद सरकार बन चुकी है और सरकार ने अपना काम शुरू कर दिया है। हरियाणा के अंदर एक और चुनाव का इंतजार है। लोकसभा चुनाव जब चल रहे थे, मैं आपसे तब भी कहा करता था कि हरियाणा के लिए ये ट्रायल है चुनाव जो लोकसभा का हो रहा है। और उस ट्रायल के अंदर यानी कि जो ट्रायल हुआ, अगर प्रदेश लेवल पर बात करें तो congress और भारतीय जनता पार्टी दोनों के बीच में ये मैच टॉस की कंडीशन बन गई। दोनों के पास पाँच पाँच लोकसभा सीटें दोनों पार्टियों को मिल गई। अगर उसको आप विधानसभा सीट वाइज डिवाइड कर लें तो वो भी दोनों के बीच इतना कड़ा मुकाबला हुआ कि विधानसभा चुनाव में क्या होगा लोग उसके लिए सोचने पर मजबूर हैं। विधानसभा चुनाव में क्या हो इसके लिए पार्टियां रणनीति बनाने के लिए अपने मजबूर हैं। और जहां तक अगर सीटों के बात चलें, वोट शेयर की बात पे आएँ, तो फिर वोट शेयर भी जो दोनों पार्टियों को वोट शेयर गया वो भी बिल्कुल मुकाबले का गया, यानी कि लगभग तिरतालीस और चवालीस परसेंट के आसपास में। और इस चुनाव ने दोनों पार्टियों को ये बता दिया कि वे अपनी विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियों को तरीके से धार दें। तो ये तो बात हुई प्रदेश की। प्रदेश के साथ साथ अलग अलग विधानसभा क्षेत्र की अलग अलग परिस्थिति होती है। अगर इस चुनाव के अंदर हम देख करके चलें तो तीन लोकसभा की सीटें ऐसी हैं जो दो congress ने जीती और एक भारतीय जनता पार्टी ने जीती। उन तीन सीटों पर जो नौ नौ विधानसभा की सीटें आती हैं वो सभी उस पार्टी ने जीत ली जिसने कि लोकसभा का चुनाव जीता। मान लें कि रोहतक से दीपेंद्र हुड्डा congress के सांसद बने तो रोहतक लोकसभा में आने वाली सभी नौ असेंबली की सीटें congress पार्टी ने ही जीती। सिरसा के अंदर अगर कुमारी सैलजा सांसद बनी congress की तो सिरसा लोकसभा में आने वाली सभी नौ कॉन्स्टिट्यूएंसी congress पार्टी ने जीती। और अगर करनाल से मनोहर लाल चुनाव जीते तो करनाल के अंदर आने वाली सभी नौ कॉन्स्टिट्यूएंसी पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी चुनाव जीते, यानी कि मनोहर लाल नौ की नौ विधानसभाओं में भी जीते। बाकी की जो सात विधान लोकसभा की सीटें हैं उनके अंदर जो तिरसठ विधानसभा की सीटें बनती हैं उन पर कड़े मुकाबले रहे। यानी कि अगर फरीदाबाद लोकसभा में कृष्णपाल गुर्जर जीते तो उनको तीन विधानसभाओं में पीछे रहना पड़ा। अगर इंद्रजीत चुनाव जीते गुरुग्राम लोकसभा से तो उनको भी तीन विधानसभाओं में पीछे रहना पड़ा। अगर चुनाव जीते चौधरी धर्मवीर भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से तो उनको भी वहां पर फिर चार विधानसभाओं में पीछे रहना पड़ा। तो इस लिहाज से आप मान सकते हैं कि अलग अलग सीट का अलग अलग सिनेरियो था। और इन चुनाव के परिणाम के बाद में तमाम विधानसभा क्षेत्रों में, मैं आपसे क्योंकि इस वीडियो के अंदर भारतीय जनता पार्टी की बात करने जा रहा हूं, तो तमाम विधानसभा क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, जो चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, उन्होंने अपनी तैयारियों को इस समय धार देना शुरू कर दिया है।
मैं आपसे अगर पलवल विधानसभा क्षेत्र की बात करूं तो पलवल विधानसभा क्षेत्र को पहले तो आप आधे मिनट में यूं जान लीजिए कि पलवल विधानसभा से 2019 के अंदर जो लोकसभा का चुनाव हुआ था, उस चुनाव में यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी लगभग छियासी हजार वोटों से चुनाव जीते थे। और अब जो 2024 का चुनाव हुआ लोकसभा का, तो उसके अंदर पलवल विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी लगभग पच्चीस हजार वोट से चुनाव जीते, यानी कि इकसठ हजार वोट का डिफरेंस आ गया, इकसठ हजार वोट कम हो गए। तो सबसे पहले तो जो bjp के कैंडिडेट्स की बात करूं, उनको ये देख लेना होगा कि क्योंकि लोकसभा का चुनाव मोदी के नाम पर था, मोदी चेहरा था, और विधानसभा के चुनाव के अंदर लोकल मुद्दे होंगे, लोकल बातें होंगी, स्थानीय बातें होंगी, एंटी इनकम्बेंसी होगी, ये सब कुछ भी चलेगा। खैर, अब मैं आपसे बात कर लूं कि पलवल विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं कितने। आज मैं जब पलवल से चला और फरीदाबाद आने के लिए तो कई स्थानों पर कई नेताओं के बोर्ड और पोस्टर दिखाई दिए, कई नेताओं के बोर्ड पोस्टर दिखे। ऐसे बोर्ड और पोस्टर भी दिखाई दिए कि जिन्होंने बड़े ऊंचे लगाए हुए थे, बहुत ऊंचे पोस्टर लगे हुए थे। मैं किसी नेता का नाम नहीं ले रहा, लेकिन अगर उनको विधानसभा चुनाव का टिकट मिला तो कहीं ये ना हो कि वो पोस्टर जितने ऊंचाई पर हैं वोटों के मामले में उतनी निचाई ना आ जाए। खैर, मैं अगर आपसे बात करूं विधानसभा चुनाव के लिए कि जो लोग तैयारी कर रहे हैं पलवल विधानसभा की, तो उनके अंदर जिन प्रमुख नामों पर आज भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर मंथन हो सकता है, उनके अंदर वर्तमान के विधायक दीपक मंगला हैं, उनके अंदर पूर्व मंत्री सुभाष कत्याल के बेटे राजीव कत्याल हैं। हालांकि सुभाष कत्याल खुद भी खूब एक्टिव रहते हैं, लेकिन कैंडिडेट के तौर पर आजकल राजीव कत्याल का नाम आगे चलता है। अगर अगली बात करें तो फिर वहां पर गौरव गौतम दिखाई देते हैं, भारतीय जनता युवा मोर्चा के नेता रहे हैं। अगर अगला नाम देखें तो फिर वहां पर संजय गुजर का नाम दिखाई पड़ता है। अगला नाम देखें तो वहां कुंवर हरिंदर पाल दिखाई देते हैं। अगला नाम देखें तो वहां वीरपाल दीक्षित दिखाई देते हैं। अगला नाम देखें तो कितने ही नाम देखते जाएं, बहुत सारे नाम दिखाई देते हैं। यानी कि अगर भारतीय जनता पार्टी के मैं आपसे ये कह दूं कि इस समय वहां पर कार्यकर्ता कम, नेता ज़्यादा दिखाई देते हैं, जो टिकटार्थी हैं, जिनको टिकट मांगना है, जिनको टिकट चाहिए, जो सोचते हैं। कुछ तो ऐसे हैं कि जो टिकट जेब में लेके चलते हैं, भाई टिकट तो हमारी जेब में है, ये बहुत चलन हुआ करता है राजनीति के अंदर। और कुछ वो लोग हैं जो सोच रहे हैं कि टिकट मिल जाएगा तो हम भी कुछ कर लेंगे। लेकिन जो मैंने आपको वीडियो के शुरू में जो एक बात बोली कि भारतीय जनता पार्टी के जो कर्णधार हैं उनको एक बात देखनी होगी कि उनके पाँच साल में इकसठ हजार वोट कम हो गए, इस पर उन्हें गौर करना होगा।
उन्हें देखना होगा कि उनके पास लोकसभा चुनाव के अंदर जो जैसे मोदी का चेहरा था, हालांकि bjp के लोग तो कहते हैं, प्रधानमंत्री narendra modi भी कहते हैं कि कोई कैंडिडेट मत देखो, कोई सीएम कैंडिडेट मत देखो, बस मुझे देखो। हालांकि आजकल आरएसएस के अंदर और bjp में जो चल रहा है, है तो उनका इंटरनल मैटर, लेकिन उसको सबको देखते हुए आप समझ सकते हैं कि कुछ तो है वहाँ पर भी। खैर, जब विधानसभा चुनाव होगा तो उसके अंदर भले ही प्रधानमंत्री जी ये कहें कि आप प्रधानमंत्री के चेहरे को देखें, आप फूल के निशान को देखें, लेकिन लेकिन देखना तो सब कुछ होगा। 2019 के विधानसभा चुनाव में जब 10 की 10 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीत ली थी, तो विधानसभा के चुनाव के अंदर भी 75 पार के नारे के साथ जब उतरी थी तो उस समय चेहरा तो मोदी जी का था ही, और चेहरा जो आज का चेहरा है, अब जो चेहरा है 2024 वाला, इससे बहुत अधिक तिलिस्म वाला वो चेहरा था, बहुत ऊर्जावान और बहुत प्रकाश वाला वो चेहरा था। अगर वापस आए वहीं पलवल विधानसभा पर, अगर फिर से बात एक बार आपसे करें, जो मैंने आपको नाम गिनवाए कि ये लोग भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट होने की तैयारी में हैं, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट होना चाहते हैं। अगर सामने बात करेंगे तो सामने की तरफ congress से कौन आ सकते हैं, आपसे अगला अलग वीडियो में चर्चा करूंगा, लेकिन एक नाम तो वहाँ का सुविख्यात है ही। अगर congress का नाम चलेंगे तो पलवल का मीन्स congress और पलवल और करण दलाल, आप इन तीनों को जोड़ सकते हैं। लेकिन बात मैं आपसे भी भारतीय जनता पार्टी कर रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी के जो टिकट के चाहवान कर्णधार बन रहे हैं, उनको एक बात और भी देखनी होगी दोस्तों। ये तो मैंने आपसे लोकसभा वर्सेस लोकसभा का आपका अवलोकन किया, आपको बताया, लेकिन इसके बीच में एक चुनाव और भी हुआ था। विधानसभा चुनाव को हम इसमें नहीं ले रहे, इसके अंदर एक चुनाव और भी हुआ था पलवल की नगर परिषद का, पलवल नगर परिषद का चुनाव। अगर पलवल नगर परिषद के चुनाव को विधानसभा और लोकसभा के चुनाव से आंक करके हम चलें, क्योंकि लोकल मुद्दों पर चुनाव वो हुआ था और लोकल मुद्दों पर ही चुनाव विधानसभा का होना है, तो उस चुनाव के अंदर पलवल शहर में भारतीय जनता पार्टी का चेयरमैन तो बना, मात्र 2600 वोट से जीत मिल पाई थी, मात्र 2600 वोट से। मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं कि बड़े चेहरे के नाम पर छोटा इलेक्शन आप लड़ भले ही लें, लेकिन आपको रणनीति छोटी वाली ही बनानी होगी, क्योंकि मोदी का चेहरा 2019 में छियासी हज़ार से जितवाता है लोकसभा का चुनाव, मोदी का चेहरा 2024 में 25,000 से जितवाता है लोकसभा का चुनाव, लेकिन नगर परिषद के चुनाव में भी, विधानसभा के चुनाव में भी मोदी का चेहरा तो हर जगह होता है, लेकिन यहाँ शहर का चुनाव मात्र 2600 तक सिमट जाता है। और वो भी उस स्थिति में कि जब सामने वोट विपक्ष के बड़ी संख्या में बिखरे हुए थे, बिखरा हुआ वोट था विपक्ष का, अगर वो आमने सामने का चुनाव होता तो स्थिति बहुत दयनीय बन चुकी थी। अब आते हैं आपसे कि कौन से नेता हैं, क्या तैयारी है और क्या उनका मूल्यांकन किया जाए। मूल्यांकन तो आप करेंगे, राय अपनी मैं दूंगा आपको, मूल्यांकन आप करेंगे कि हमारी राय गलत है या ठीक है, ये आप ही बताएंगे।
भारतीय जनता पार्टी के जो बहुत सारे मैंने आपको नाम गिनवाए, दीपक मंगला 2014 का चुनाव लड़ा और 2000, 2014 का चुनाव लड़ा और 2019 का चुनाव लड़ा। उससे पहले का एक दौर वो था कि जब भारतीय जनता पार्टी दीपक मंगला को अगर टिकट देने की बात करती थी तो दीपक मंगला जी टिकट लेने से पीछे हट जाते थे। 2014 और 2019 जो स्वर्णिम युग भारतीय जनता पार्टी का आया उसमें उन्होंने चुनाव लड़ा, 2014 में हार गए, 2019 में चुनाव जीत गए। आजकल बहुत सारे फीते वीते काट रहे हैं, बड़े नारियल वारियल फोड़े जा रहे हैं आजकल शहर के अंदर, लेकिन शहर के लोग उनको वो भी बता देते हैं कि पंचवटी वाली रोड अगर ठीक बन जाती, लोग न्यू कॉलोनी की रोड का डालते हैं कि वहाँ सीवरेज के ढक्कन ठीक नहीं है, तो खैर ज़्यादा जाए जाएंगे तो फिर बड़ी बात शुरू हो जाएंगी। ये सारे एक प्रकार से जनता के आक्षेप होते हैं जिनमें बताना चाहते हैं कि आपका विकास ठीक दिशा में नहीं है। ये दीपक मंगला जी को सोचना होगा। अगले जो कैंडिडेट मैंने आपको जिक्र किया था सुभाष कत्याल, और उनके साथ मैंने कहा था उनके बेटे आजकल राजीव कत्याल सक्रिय हैं। सुभाष कत्याल का राजनीति का लंबा एक अनुभव है, लंबे समय से वो राजनीति करते रहे हैं, कई बार चुनाव लड़े हैं, चुनाव हारे भी हैं, चुनाव जीता भी है, सत्ता के अंदर भी कई पदों पर रहे हैं। उम्र के इस पड़ाव में वो भी गाँवों में सक्रिय रहते हैं। लेकिन अगर उनके अगर जो राजीव कत्याल की बात आती है तो राजीव कत्याल एक फ्रेश चेहरे माने जाते हैं। राजनीति के अंदर जो चेहरा फ्रेश होता है, नया चेहरा होता है, जिस पर किसी प्रकार का कोई चुनाव लड़ने, हारने और जीतने का या चुनाव के दौरान या सत्ता में रहने वाली कोई बात नहीं होती, तो फिर उनके साथ एंटी इनकम्बेंसी का खतरा कम बन जाता है। खतरा जो प्रदेश की होगी वो रह सकती है, कैंडिडेट की एंटी इनकम्बेंसी नहीं रहती। अगली अगर बात करें तो मैंने आपसे तीसरा नाम कहा था गौरव गौतम का। गौरव गौतम 2019 के चुनाव में भी टिकट मांगते थे। हथीन विधानसभा क्षेत्र में उनका गांव आता है जहां से वो आते हैं, मूलतः चिरावटा गांव है। अनिल जैन भारतीय जनता पार्टी के जो प्रभारी हुआ करते थे उनके कभी निकटस्थ सहयोगी थे वो। आजकल अनिल जैन भी राज्यसभा की सदस्यता उनकी चल रही है, लेकिन अगला उनको क्या पद मिलेगा, क्योंकि जिस प्रकार की स्थिति है उससे लगता नहीं। खैर, बात गौरव गौतम की कर रहे हैं तो गौरव गौतम 2019 में भी टिकट मांगते थे, 2024 में भी टिकट की उनकी इच्छा है, चाहते हैं कि टिकट मिल जाए। और अगर मैं कहूं कि गौरव गौतम भी एक सक्रिय गंभीर दावेदारों में रहेंगे, क्योंकि उनका भी पहला ही चुनाव होगा। अगर टिकट मिलती है कोई तो ऐसी बात होगी तो उनका भी पहला ही चुनाव होगा। लेकिन यहाँ पर भी बात जब कास्ट समीकरण, जाति समीकरण, इन सब पर चलेगी तो फिर लगता है गड़बड़ भी हो सकती है। अगला नाम लेते हैं, मैंने आपसे अगला नाम कहा था बीरपाल दीक्षित। बीरपाल दीक्षित पंडित स्वर्गीय किशन चंद दीक्षित के बेटे हैं, रामपुर खोर उनका गांव है, पलवल विधानसभा क्षेत्र में उनका गांव आता है।
वीरपाल दीक्षित के पिताजी कृष्णचंद दीक्षित जी दो बार विधानसभा का चुनाव लड़े थे कांग्रेस के टिकट पर। वीरपाल दीक्षित पिछले काफ़ी समय से राजनीति, अब तो भाजपा में काफ़ी समय से हैं, लेकिन वो कई परिक्रमा करते रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की, उससे पहले बहुजन समाज पार्टी की, कभी मैं उनके फ़ोटो देखा करता था, कभी हरियाणा जनहित कांग्रेस की बात थी, मतलब वो लंबे समय से इंतज़ार में है कि कोई टिकट मिले और कोई चुनाव लड़ा जाए, लेकिन अभी तक उनकी कोई बात बनी नहीं। अगर टिकट ब्राह्मण समाज के पास जाने की बात आ भी जाती है, हालांकि वीरपाल दीक्षित भी वो सारी खिड़कियां जानते हैं जो टिकट के लिए खुला करती हैं, लेकिन ब्राह्मण समाज की अगर बात आएगी तो फिर मुझे लगता है कि गौरव गौतम वीरपाल दीक्षित पर 21 हो सकते हैं। अगला नाम मैंने आपसे कहा था ठाकुर हरेंद्र पाल का। कुंवर हरेंद्र पाल को अगर मैं ये कह दूं कि वो राजनीति में तो लंबे समय से हैं, राजनीति में लंबे समय से हैं, नगर परिषद के पार्षद बनते रहे हैं किसी समय पर, और उसके बाद में वो कांग्रेस में होते हुए एचपीएससी के चेयरमैन के पद तक भी सदस्य बने और वहाँ तक पहुँच गए थे, लेकिन किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया कि एक आपराधिक मामले में नाम आने की वजह से वो उसके अंदर ऐसे उलझे कि वो चेयरमैन ही उनकी चली गई। भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। भारतीय जनता पार्टी में शामिल होकर के आजकल वो bjp की शायद स्टेट एग्जीक्यूटिव के मेंबर भी हैं। लेकिन अगर समीकरण जब जाता है, कास्ट का समीकरण, जातिगत समीकरण सब पर जाते हैं, तो राजपूत समाज को लगता नहीं कि पलवल की टिकट बनती हो। खैर, वैसे हरेंद्र पाल सौम्य नेता हैं और उनका जो अंदाज बयां है वो कुछ अलग किस्म का है, आजकल राजनीति में लगे हुए हैं। उसके बाद नाम आता है संजय गुर्जर का। संजय गुर्जर भी भारतीय जनता पार्टी के कैडर बेस कार्यकर्ता हैं, पुराने कार्यकर्ता हैं बहुत। 2014 के चुनाव में कुछ ऐसा नाम चलता था कि उनको शायद हथीन विधानसभा का टिकट मिल जाए, लेकिन चौधरी हर्ष कुमार की एंट्री हो गई थी। संजय का अपना गांव, हालांकि संजय गुर्जर हमारे साथ पिछले दिनों थे और उन्होंने कहा कि वो शहर में ही रहते हैं लंबे समय से, डोमिसाइल शहर का उनका कहा था उन्होंने, लेकिन उनका गांव सैलोठी है, हथीन विधानसभा क्षेत्र में गांव उनका आता है। पलवल के अंदर वो हैं, किसान मोर्चा के नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के कैडर बेस कार्यकर्ता हैं। लेकिन इसके बावजूद मुझे लगता नहीं कि कहीं गुर्जर समाज को कंसीडर करेगी भारतीय जनता पार्टी पलवल के लिए, क्योंकि फरीदाबाद लोकसभा के अंदर दो विधानसभा मुझे ऐसी दिख रही हैं, तिगांव और फरीदाबाद एनआईटी। जब इन क्षेत्रों की बात करूंगा तो आपसे बताऊंगा कि इन दोनों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट गुर्जर हो सकते हैं, जहां तक संभावना, इसलिए पलवल कंसीडर नहीं हो पाएगी शायद उसमें। एक नाम दोस्तों और बहुत चल रहा है, उत्कर्ष चौधरी का। उत्कर्ष चौधरी कृष्णपाल गुर्जर के भतीजे हैं। 2019 के चुनाव के अंदर भी लोकसभा चुनाव में वो सक्रिय थे, 2024 के चुनाव में भी सक्रिय हुए, बीच में कहीं दिखाई पड़ते नहीं थे। पिछले दिनों जब जिला परिषद का चुनाव हुआ था तो जिला परिषद का चुनाव लड़ने की भी बड़ी उन्हों-, उनको ललक थी और वो चुनाव के दौरान आना जाना उन्होंने किया था जिला परिषद के चुनाव के लिए।
अब विधानसभा चुनाव के लिए भी उनको ललक है। लेकिन दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के अंदर जिस प्रकार से एक बात चलती है कि परिवारवाद की राजनीति ना हो, एक परिवार से एक व्यक्ति जब रिटायरमेंट हो तो दूसरे को मिले, इस लिहाज से उत्कर्ष चौधरी का मुझे लगता नहीं कि भारतीय जनता पार्टी में वो कंसीडर भी हों। और दूसरी बात एक और आएगी दोस्तों फिर इसके बीच में, अगर कहीं ये बात चलेगी भी सही तो फिर कृष्णपाल गुर्जर के सुपुत्र हैं, डिप्टी मेयर फरीदाबाद के निवर्तमान हैं आजकल देवेंद्र चौधरी, और देवेंद्र चौधरी की भी दावेदारी है तिगांव विधानसभा क्षेत्र से, उनकी दावेदारी पिछली बार भी थी, अब की बार भी रखते होंगे ज़रूर। देवेंद्र चौधरी के बारे में आपको कह दूं तो एक लाइन के अंदर कह सकते हैं कि जिस प्रकार से कृष्णपाल गुर्जर एक सौम्यता के प्रतीक है, लोगों से मिलनसार हैं, तो देवेंद्र चौधरी उसमें भी एक कदम और आगे बढ़ जाते हैं। देवेंद्र चौधरी के लिए फरीदाबाद की एक सीट विशेष पर मैं आपसे चर्चा करूंगा अगले किसी वीडियो में, जहां पर कि उनके लिए उनका नाम चल सकता है। पलवल विधानसभा के बाद फिर से आपके पास आ जाता हूं उत्कर्ष चौधरी के बाद, जिसलिए मैंने कहा कि उत्कर्ष चौधरी का नाम मुझे भारतीय जनता पार्टी के बतौर कैंडिडेट संभावनाएं नज़र आती नहीं। एक राजेंद्र बैंसला हैं, वो भी टिकट की ट्राई करते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं जब गुर्जर समाज की बात आती नहीं है। इसके अलावा और भी कुछ लोग हो सकते हैं जो इंटरनल सोचते हो। आपको बताऊं तो एक भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष हैं, पिछले दिनों कहीं से बात चलती चलती ये आई कि वो भी सोचते हैं, हसनपुर उनका होडल में उनका गांव है रामगढ़, वो भी सोचते हैं कि शायद जिलाध्यक्ष के नाते नायब सिंह सैनी जी के नज़दीक हैं, लेकिन मुझे, मैं यहाँ भी यही कहूँगा कि मुझे लगता नहीं कि उनका भी नंबर लग सकता है। अगर पलवल विधानसभा क्षेत्र में मैं आपसे बताऊं कि भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट कौन हो सकते हैं, अगर तीन प्रमुख कैंडिडेट अगर माने जाएं, तो मैं आपको वहीं ले चलूँगा कि दीपक मंगला, जिस सीक्वेंस से मैंने शुरू किया था, दीपक मंगला, राजीव कत्याल एंड गौरव गौतम, ये तीन नाम ऐसे लगते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जब कैंडिडेट पर चर्चा होगी तो ये तीन प्रमुख नाम होंगे। आपको क्या लगता है, क्या इनके अलावा कोई और भी कैंडिडेट हो सकता है, या दीपक मंगला, या इनमें से जो नाम आपको बताए हैं, आपको क्या लगता है कि भारतीय जनता पार्टी क्या चुनाव पूर्व सर्वे में किन मुद्दों के साथ सर्वे के लिए उतरेगी? दूसरी बात ये होगी। और तीसरा जो प्रमुख सवाल, तीसरा प्रमुख ये कि क्या जिस प्रकार से वोट की जीत का अंतर घटा है विधानसभा चुनाव में, bjp इसको कवर कर सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।